नमस्कार, स्वागत है आपका CNEWS BHARAT में और मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। उत्तर प्रदेश की योगी सरकार लगातार गौवंश के संरक्षण के लिए संकल्पित नजर आती है और कई योजनाओं और नीति के माध्यम से पशुओं के लिए काम करने का प्रयास किया जा रहा है। इसी कड़ी में उत्तर प्रदेश के पशुधन मंत्री धर्मपाल सिंह ने आज पशुपालन निदेशालय में आयोजित एक कार्यक्रम में वर्चुअली रूप से प्रदेश के निराश्रित गौवंश के संरक्षण हेतु छह जनपदों के बारह वृहद गौ संरक्षण केंद्रों का लोकार्पण किया। प्रदेश के जनपद मुरादाबाद में तीन, बागपत में तीन, जालौन में एक, मथुरा में दो, उन्नाव में एक तथा अमेठी में दो वृहद गौ संरक्षण केंद्रों का शत प्रतिशत निर्माण पूर्ण हो चुका है। इन केंद्रों के निर्माण में राज्य सरकार द्वारा प्रति केंद्र एक सौ साठ दशमलव एक दो लाख की धनराशि व्यय की गई है। प्रति केंद्र में लगभग चार सौ गौवंश को संरक्षित किया जा सकता है। इस अवसर पर पशुधन मंत्री ने संबंधित जनपदों के मुख्य पशु चिकित्सा अधिकारियों से वार्ता की और निर्देशित किया कि गौवंश संरक्षण के कार्यों को पूरी गंभीरता और संवेदनशीलता के साथ किया जाए और सभी आवश्यक व्यवस्थाएं सुनिश्चित की जाएं। पशुधन मंत्री धर्मपाल सिंह ने कहा कि प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के दिशा निर्देशन में निराश्रित गौवंश का संरक्षण एवं संवर्धन निरंतर किया जा रहा है। पशुपालकों एवं किसानों की आय में बढ़ोतरी करना हमारा मुख्य उद्देश्य है और इसी दिशा में विभाग द्वारा निरंतर सार्थक एवं सराहनीय कार्य किए जा रहे हैं। इस मौके पर हमारे सहयोगी गौरव श्रीवास्तव ने उत्तर प्रदेश के पशुधन मंत्री धर्मपाल सिंह से खास बातचीत की।
उत्तर प्रदेश की योगी सरकार लगातार गायों के लिए, गौवंश के लिए तमाम तरह की योजनाएं लाती है और इस समय भी लगातार गौवंश को बचाने की मुहिम जारी है। और ख़ासतौर पर अगर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश के पशुधन और दुग्ध विकास मंत्री धर्मपाल सिंह लगातार अपनी कोशिशों के माध्यम से गौवंश को बचाने का और उनको राहत पहुंचाने का काम लगातार कर रहे हैं और तमाम तरह की योजना के माध्यम से इस संरक्षित करने का प्रयास जारी है। अभी हाल में ही जो जानकारी मिली है कि बारह गौ आश्रय केंद्र यहाँ पर बनाए जा रहे हैं। क्या केंद्र है और कहाँ का बनाया जा रहा है और क्या यहाँ पर लाभ दिया जाएगा गौवंश को?
देखिए, आज निदेशालय में पशुधन विभाग के द्वारा बारह वृहद गौ संरक्षण केंद्रों का लोकार्पण किया गया। योगी सरकार की प्राथमिकता निराश्रित गौवंश है। निराश्रित गौवंश वो है जो उत्तर प्रदेश में किसान जब तक गाय दूध देती है तब तक वो पालता है, दूध देने के बाद वो छोड़ देता है। ऐसी गायों को संरक्षित रखना, सुरक्षित रखना योगी सरकार की प्राथमिकता है। इन्हीं को रहने के लिए, रखने के लिए अभी बारह वृहद गौ संरक्षण केंद्रों की लोकार्पण किया गया है। और इस लोकार्पण में ये बारह गौ संरक्षण केंद्र, एक जनपद मुरादाबाद का है, एक बागपत का है, जालौन, मथुरा, उन्नाव, अमेठी, इस तरीके से राजपुर मिल्क, रायपुर खुर्द, मोहम्मदपुर मनसुख, विजयवाड़ा, काकोर, नंगला अगरी, जगराजपुर, बड़ौत वन, बड़ौता दो, देवमई, खारा और कोरारी लच्छन शाह, ये गौ संरक्षण केंद्र आज उद्घाटित किए गए हैं। इनमें लगभग 6000 गायें आए रहने का काम होगा। ये मात्र रहेंगे ही नहीं, इनमें चारा, भूसा, पानी और पौष्टिक पशु आहार ये सब देने की व्यवस्था की गई है। और हमारा प्रयास है हमारे विभाग का, ये गौशालाएं आत्मनिर्भर गौशालाएं बने। गाय के दूध के साथ साथ हम इनमें गाय के गोबर पर भी काम करने का प्रयास कर रहे हैं।
बारह की बात करी, क्या आने वाले समय में भी और यहाँ पर खोले जाएंगे? क्योंकि मेरे ख्याल से बारह जो आपने बताए हैं वो पश्चिम उत्तर प्रदेश के हैं और बुंदेलखंड के क्षेत्र के आसपास के हैं। अब मैं अगर पूर्वांचल की बात करें तो केवल अमेठी यहाँ पर है, तो क्या मान के और जगह बनाए जाएंगे यहाँ पर?
हाँ, और भी बनाए जाएंगे। और हम जहाँ जहाँ निराश्रित गौवंश अधिक संख्या में है, हम वहाँ गौ संरक्षण केंद्र बनाने का काम करेंगे। अभी दो मंडलों में हम एक अभियान चला रहे हैं और ये जुलाई से, पहली जुलाई से चला है और तीस जुलाई तक है, बीस जुलाई तक पंद्रह दिन का कार्यक्रम रखा है। तो इसमें दो मंडल लिए गए, बरेली मंडल और लखनऊ मंडल, क्योंकि इस समय प्रदेश में बाढ़ आई हुई है। बाढ़ के कारण से ये अभियान थोड़ा रोक दिया गया है और इन बाढ़ प्रभावित जिलों में हमारे विभाग की प्राथमिकता है, जहाँ जहाँ बाढ़ चौकी केंद्र बनाए गए हैं बाढ़ केंद्र के, वहाँ पर हमारा विभाग पशुओं के लिए भूसे का प्रबंध, रहने का प्रबंध, अच्छे प्रबंध करने का काम भी कर रहा है।
आपने गोबर की बात की कि गोबर से बने उत्पाद भी यहाँ पर बनाएंगे और गोबर का उपयोग किया जाएगा। निश्चित रूप से यहाँ पर व्यावसायिक स्तर पर भी गोबर का लगातार उपयोग हो रहा है और मैं ये भी देखा है कि गोबर की अलग अलग व्यवस्थाओं बनाकर और बाहर भी भेजा जा रहा है, यानी डिमांड है वहाँ पर इस समय भी। तो क्या मान के चलें कि आने वाले समय में इस तरह की और नीतियाँ रहेंगी जो लगातार गौ उत्पादों को बढ़ावा देगी?
देखिए, आपका अच्छा सवाल है। गाय का गोबर मात्र गोबर नहीं है, गाय के गोबर में लक्ष्मी का वास है, गौमूत्र में गंगा मैया बसती हैं, गाय का दूध, दही, घी, ये मात्र व्यवस्था नहीं है, ये द्रव्य नहीं है, ये अमृत है। इसलिए जिस परिवार को भी यदि एक लीटर दूध देसी गाय का मिल जाए तो ये मानो उसको अमृत मिल गया। इसलिए हम देसी गाय की नस्ल सुधारने का विभाग निरंतर काम कर रहा है। साहिवाल गाय, गिरी गाय, थार पारकर, हरियाणवी, गंगा तीरी, इन गायों का सीमन हम फ्री देने का काम कर रहे हैं। और पशुपालन में किसान की बढ़ोतरी के लिए यदि कोई पशुपालक दो गाय उन्नतशील किस्म की लाता है दूसरे प्रदेश से खरीद कर, तो एक गाय पर चालीस हज़ार रुपये का अनुदान, दो गायों पर अस्सी हज़ार रुपये का अनुदान। इस तरीके से पच्चीस गायों की कोई गौशाला बनाता है तो ये चौंसठ लाख की स्कीम है, इसमें बत्तीस लाख का अनुदान। भारत सरकार की एक और स्कीम है दो सौ गायों की, ये ब्रीड बनाने के लिए, तो ये दो सौ गायों की चार करोड़ की स्कीम है, इसमें दो करोड़ का अनुदान है। तो वन ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी में हमारे पशुपालन विभाग का बहुत बड़ा योगदान है, जिसके लिए हमारा विभाग निरंतर प्रयासरत है। माननीय मुख्यमंत्री जी की इच्छा अनुसार योगी आदित्यनाथ जी जब समीक्षा करते हैं तो उस अनुसार हम निरंतर कार्य में आगे बढ़े हैं और इसमें प्रगति हासिल की है।
तो ये थे हमारे साथ उत्तर प्रदेश सरकार के पशुधन एवं दुग्ध विकास मंत्री का कहना है कि सरकार योजनाएं ला रही है और गौवंश को लेकर विशेष रूप से यहाँ गंभीर है और उनको आश्रय देने के लिए, उनकी सुरक्षा करने के लिए कटिबद्ध है। आने वाले समय में तमाम तरह की बातें और कही जाएंगी और यहाँ पर नीति बनाई जाएगी और ख़ासतौर पर गौशालाओं के विकास पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है, जिससे कि जो किसानों की आय हो वो बढ़े और यहाँ पर वास्तव में जो उत्पाद होते हैं, जो गाय के उत्पाद होते हैं, जो शुद्ध उत्पाद होते हैं, वो आम जनता तक पहुँच सकें। क्या पसंद दीपक के साथ गौरव श्रीवास्तव, cnews Bharat, लखनऊ।
फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए cnews Bharat.